Assalamu alaikum to all my beautiful students. So welcome back to your own platform of Journey to MBBS. Um, जैसे कि हमने अपनी प्रीवियस लेक्चर में वॉलंटरी मसल का structure and mechanism of contraction ये सब कर लिया था और मसल फटीग क्यों होती है, जो हमारी स्केलेटल मसल है वो थक जाती है और क्यों थकती है और उसकी थकने पे जो मसल फटीग होती है वो किस चीज़ की कमी की वजह से होती है, ऑक्सीजन की कमी, ठीक। और फिर जब हम थक के बैठ जाते हैं तो उसके बाद उस लैक्टिक एसिड का होता क्या है, तो इन सब चीज़ों को हमने डिस्कस कर लिया था अपने प्रीवियस लेक्चर में, ठीक। तो we read it all about this. अच्छा, अब हम जो पढ़ेंगे वो है हमारा involuntary muscle and cardiac muscle, ठीक। इन द बिगनिंग मैंने आपको कहा था कि जो हमारी Involuntary Muscle है वो क्या होती है, वो हमारे कंट्रोल में नहीं होती, और जो हमारी Cardiac Muscle है ये भी हमारे कंट्रोल में नहीं होती। तो इन दोनों को हम कंपेयर करके पढ़ेंगे एक साथ, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं हमारी Involuntary Muscle को। Involuntary Muscle जिसको हम विसरल मसल भी कहते हैं। विसरल इसको हमने क्यों कहा, क्योंकि ये जो Involuntary Muscle है ये हमारे इंटरनल ऑर्गन्स बना रही होती है, सही। अब जैसे कि हमने फूड मुंह में लिया, ठीक है, उसको हमने चबाया, जो भी किया, अब जैसे ही वो हमारे एसोफेगस से अंदर की तरफ चला जाता है, ठीक, अब हमारे बॉडी के अंदर जो कुछ भी प्रोसेस चल रहा है, डाइजेशन हो रही है, जो कुछ भी हो रहा है, वो जो Movement है वो Movement हमारे कंट्रोल में नहीं है, ठीक है। हमारी माउथ की Movement हमारे कंट्रोल में है, वॉलंटरी Movement है, लेकिन जब वो खाना हमारे बॉडी में चला गया तब बॉडी के अंदर जो Movement हो रही है उस फूड को लेके, वो जो Movement है वो हमारे कंट्रोल से बाहर है। उस Movement को हम क्या कहेंगे, Involuntary Movement, ठीक है। और जिसको हमने क्या कह दिया, विसरल Movement, क्योंकि वो इंटरनल ऑर्गन बना रही थी। विसरल का मतलब ही होता है इंटरनल, ठीक है। अब इसको हम स्मूथ मसल्स भी कहते हैं, सही। और इसको हम क्या कहते हैं, नॉन स्ट्राइटेड मसल भी कहते हैं, क्योंकि इसके अंदर वैसी स्ट्राइशंस नहीं बन रही होती जैसी Voluntary Muscles में बन रही होती है, ठीक। अब इसके फाइबर होते कैसे, इसके फाइबर कुछ इस तरह के होते हैं, फ्यूजीफॉर्म होते हैं, ठीक है, इस तरह के होते हैं इसके जो फाइबर्स होते हैं, और इनका न्यूक्लियस बिल्कुल सेंटर में मौजूद होता है इनके, सही। अब देख लेते हैं इनमें कौन कौन से पॉइंट है। फ्यूजीफॉर्म है नंबर वन, ठीक है। अकर्स इन शीट्स, ये शीट्स में मौजूद होते हैं, शीट्स की शक्ल में ये प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और इनकी जो एंड है ये पॉइंटेड एंड्स होते हैं, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, टेपरिंग एंड द एंड कहेंगे, सही है। अच्छा, और, और क्या होता है, ये यूनी न्यूक्लिएटेड होते हैं ये, ठीक है, सेंट्रल होता है इनका न्यूक्लियस, सही, और ये अनब्रांच्ड होते हैं, ठीक है।
अब देखते हैं हम Cardiac Muscle. कार्डियक का मतलब आपको पता है कि कार्डियक हार्ट को कहा जाता है, कार्डियक, ठीक है। हमने हार्ट के बारे में पढ़ा था, कार्डियक साइकिल, Cardiac Muscle, ठीक है। तो कार्डियक यूज़ किया जाता है ये लफ्ज़ हार्ट के लिए। Cardiac Muscle मतलब हार्ट की मसल, ठीक है। ओनली इन हार्ट, ये जो Cardiac Muscle होती है ये कहीं और नहीं होगी सिवाय हार्ट की। अगर आपको याद हो जब आप हमने हार्ट पढ़ा था तो हमने उसमें पढ़ा था कि जो हार्ट की वॉल होती है उसमें तीन लेयर्स मौजूद है, ठीक, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम एंड एंडोकार्डियम। तो वो जो हमारी मायोकार्डियम थी वो किससे बनी थी? मसल्स की बनी हुई थी वो, है ना। और जो हमारी एपिकार्डियम और एंडोकार्डियम थी वो दोनों किससे बनी थी? स्क्वामस एपिथेलियम से। उसको हम अभी डिस्कस नहीं करते, हम डिस्कस करेंगे सिर्फ मिडल लेयर को जो किससे बनी थी, मेड अप ऑफ मसल्स से। कौन सी मसल से बनी है वो? इस Cardiac Muscle से बनी है हमारी मायोकार्डियम, वो जो लेयर थी, सही है। और अगर आपको याद हो तो हमने पढ़ा था कि जो हमारी वेंट्रिकल्स की वॉल होती है वो कितनी थिक होती है, है ना। ऑरिकल, ऑरिकल के मुकाबले वेंट्रिकल की वॉल ज़्यादा थिक होती है और वो जो थिकनेस वेरी करती है वो कौन वेरी करती है? ये Cardiac Muscle, मसल की बनी होती है ना वो सब कुछ, वो जो वॉल है, वो जो थिकनेस है, तो वो जो वेंट्रिकल्स की वॉल की जो थिकनेस है वो किससे बनी है? Cardiac Muscle से बनी है। ये जो मसल है ये कहाँ पाई जाएगी? सिर्फ और सिर्फ हमारे हार्ट में पाई जाएगी। इसका स्ट्रक्चर वॉलंटरी मसल की तरह होगा और ये फंक्शन Involuntary Muscle की तरह करेगी। स्ट्रक्चर वॉलंटरी मसल की तरह क्यों कहा? क्योंकि ये भी क्या है, सिलेंड्रिकल फॉर्म्स में होते हैं। क्या होते हैं? ये भी सिलेंड्रिकल फॉर्म्स में होते हैं। जो हमारी वॉलंटरी मसल थी आपको याद है कि वो किस तरह थी? सिलेंड्रिकल फॉर्म में थी, है ना। उसका जो हमने फाइबर पढ़ा था वो सिलेंड्रिकल फॉर्म में था, ये भी सिलेंड्रिकल फॉर्म में है लेकिन ब्रांच्ड है ये, सही। अच्छा, फंक्शन लाइक Involuntary क्यों कहा? क्योंकि ये हमारे कंट्रोल में नहीं है, जैसे Involuntary हमारे कंट्रोल में नहीं है, ठीक यहाँ तक। अच्छा, अब ये सिलेंड्रिकल है, ब्रांच्ड है, अकर्स इन बंडल्स, सही, बंडल्स में होते हैं ये। दो से तीन न्यूक्लियर न्यूक्ली न्यूक्लिक होते हैं इसके अंदर, ठीक है। और वो किस तरह होते हैं? पेरिफेरल साइड में होते हैं, ठीक है, ये बाउंड्री के साइड में होते हैं वो। अच्छा, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, जो हमने वॉलंटरी मसल का फाइबर जो देखा था हमने, उसके अंदर अगर आपको याद होगा तो वो जो न्यूरॉन था, सही है, जो इम्पल्स लेकर आ रही होती है, जो मैसेज लेके आती है, तो वो जब न्यूरॉन को रिलीज़ करती है, आ, वहाँ पे जो अगर आपको याद हो को याद हो तो कि वहाँ पे एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर्स मौजूद थे, ठीक, उस मैसेज को रिसीव करने के लिए। जब वो न्यूरॉन वहाँ पे इम्पल्स को रिलीज़ कर रहा था तो उस मैसेज को जैसे रिसीव किया एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर्स ने, तो जो हमारी सार्कोलेमा थी उसने क्या बनाया है? टी ट्यूब्यूल्स बनाया है सार्कोलेमा ने। तो उन टी ट्यूब्यूल्स के ज़रिए मैसेज कहाँ चला जाता है? फ़ौरन से हाँ, उस फाइबर के अंदर स्प्रेड आउट हो जाता है पूरा, ठीक है। टी ट्यूब्यूल्स के ज़रिए वहाँ पे मैसेज अंदर जा रहा था ना, देखिए यहाँ पे मैसेज कैसे पास होगा?
इन, uh, सिलेंड्रिकल, uh, स्ट्रक्चर से मैसेज यहाँ से लेकर यहाँ तक किस तरह से पास किया जाएगा, अ, क्विक ट्रांसमिशन कैसे होगा इसका। यहाँ पे एक डिस्क मौजूद होगी, सीढ़ी लाइक स्ट्रक्चर आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। ये डिस्क यहाँ पे मौजूद होती है इनके अंदर, और ये सिर्फ इनके अंदर ही मौजूद होती है। इसके ज़रिए क्विक ट्रांसमिशन और इम्पल्स हो जाता है, ठीक है। और इस डिस्क को क्या कहते हैं, इंटर, इंटरकुलेटेड डिस्क कहते हैं इसको, ठीक है। और ये किस चीज़ के लिए काम आती है, ये क्विक ट्रांसमिशन के लिए काम आती है इम्पल्स के, सही। अब मैंने ये जो हम जितने मसल्स पढ़ चुके हैं, कार्डियक मसल, स्केलेटल मसल और हमारी जो है, अ, Involuntary Muscle, इन सब के लिए मैंने यहाँ पे एक टेबल बना दिया है, ठीक है। इन सबको कंपैरिजन करने के लिए, ताकि हमें जो इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो हमारे, अ, दिमाग में रहे, हम जल्दी इसको रिवाइज़ कर, कर सकें। आप चाहते हो इसका स्क्रीनशॉट लेके इसको अपने पास नोट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो डिस्कस करते हैं सबसे पहले कार्डियक मसल को, हमारी जो हार्ट की मसल है, ये जो एनर्जी यूज़ करती है ये इंटरमीडिएट एनर्जी यूज़ करती है, ठीक है। और हमारी स्केलेटल मसल सबसे ज़्यादा एनर्जी यूज़ करती है, और जो हमारी Involuntary Muscle है वो सबसे कम एनर्जी यूज़ करती है, ठीक है। अब कार्डियक मसल क्या करती है, आ, परफॉर्म करती है Involuntary Muscle की तरह, और ये परफॉर्म करती है वॉलंटरी मसल की तरह, क्योंकि ये क्या है, ये वॉलंटरी मसल है, और ये परफॉर्म करती है Involuntary Muscle की तरह। ये सब आपको पता है, सिर्फ मैं रिवाइज़ करा रही हूँ, ठीक है। कुछ कुछ जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है सिर्फ वो रिवाइज़ करा रही हूँ। Responsible for pumping blood through the body, ये किस चीज़ के काम आती है, ब्लड को पंप करने के, और ये पावर देती है हमारे जॉइंट्स को, ठीक है, फिजिकल Movement के लिए, और ये जो है इंटरनल Movement के लिए पावर देती है, ठीक है, हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को, सही। ये किस तरह के होते हैं, कंप्राइज ब्रांचिंग चेन्स होते हैं, ठीक है, चेन्स की शक्ल में होते हैं ये। ये किस तरह से होते हैं, सिलेंड्रिकल होते हैं, ये मल्टी न्यूक्लिएटेड होते हैं। और ये किस तरह के होते हैं, इन द एंड ये टेपरिंग होते हैं, पॉइंटेड एंड्स होते हैं इनके, ठीक है, एजेस होते हैं। और क्या होते हैं, सिंगल न्यूक्लिएटेड होते हैं ये, सही। अब ये क्या होते हैं, जो हमारे कार्डियक मसल है ये रेगुलेशन में हेल्प करते हैं नर्वस सिस्टम की, ठीक है, एंडोक्राइन सिस्टम की, और बहुत सारे, अ, वेरियस केमिकल्स की। ये भी रेगुलेशन में हेल्प करते हैं और ये भी रेगुलेशन में हेल्प करते हैं, और वेरियस केमिकल की। और ये क्या करते हैं, स्ट्रेचिंग में भी हेल्प करते हैं। स्मूथ मसल्स है, हमारे इंटरनल ऑर्गन्स की Movement कराते हैं, ठीक है, तो इंटरनल ऑर्गन्स की स्ट्रेचिंग में भी ये हेल्प करते हैं। ये जो हमारी कार्डियक मसल है, हमारे हार्ट की मसल, ये फटीग नहीं करती कभी भी, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डू नॉट फटीग। ये जो है हमारी, आ, स्केलेटल मसल ये फटीग करती है, ठीक है। और ये जो है हमारी Involuntary Muscle, ये भी फटीग नहीं करती, ठीक है। ये एनर्जी वाला हमने डिस्कस कर लिया था, ठीक है, कि किस में कितनी एनर्जी कौन यूज़ करता है। सबसे ज़्यादा हाई एनर्जी ये यूज़ करते हैं, ये इंटरमीडिएट एनर्जी यूज़ करते हैं और ये सबसे ज़्यादा लो एनर्जी यूज़ करते हैं, ठीक है। अब बात करें अगर स्पीड ऑफ कॉन्ट्रैक्शन की, तो ये सिर्फ इंटरमीडिएट स्पीड ऑफ कॉन्ट्रैक्शन में बीट करते हैं, ठीक है। हमारा जो हार्ट है वो इंटरमीडिएट अगर स्पीड ऑफ कॉन्ट्रैक्शन में अगर बीट करे तो वो नॉर्मल कहलाता है, ठीक है। जैसे कि ज़्यादा हार्ट बीट भी नॉर्मल नहीं है और बहुत कम हार्ट बीट भी नॉर्मल नहीं होती, और ये बहुत high speed of contraction show करते हैं और ये low speed of contraction show करते हैं, ठीक है। ये क्या शो करते हैं? एग्जिबिट रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन, ये एक रिदम शो करते हैं ड्यूरिंग कॉन्ट्रैक्शन। हमारी हार्ट की एक रिदम होती है, वो तो आप सबको पता है, ठीक है। ये जो है हमारी जो स्केलेटल मसल है, ये कोई भी रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन शो नहीं करती। और ये जो है हमारी Involuntary Muscle, ये क्या करती है? ये रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन शो करती है। आपको ये पता नहीं होगा शायद कि जो हमारे इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं वो भी एक रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन शो करती है, मतलब उनकी भी एक हार्ट की तरह ही रिदम होती है कॉन्ट्रैक्ट करने की, ठीक है। तो उम्मीद है आपको आज का लेक्चर समझ आ गया होगा अच्छी तरह। अगर आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा तो इस लेक्चर को आप लाइक करें, अपने दूसरे फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।